Hey everybody, welcome to study glows. मेरा नाम है दीपक यादव। नाउ इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। ट्यूसडे को ईरान की ship पर हुआ है एक अटैक और ये अटैक हुआ है red sea के अंदर। तो डिस्कस करेंगे इस पूरे इशू को। इस इशू को बहुत ही ज़्यादा कवरेज मिल चुका है, मैं अभी आप लोगों को आगे दिखाऊंगा और ये हमारे लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो मेरी कोशिश ये रहेगी कि मैं ईजीएस्ट वे में इस इशू को आप लोगों को समझा पाऊँ। नाउ बढ़ते हैं आगे, और अभी तक आपने study glows को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर लेना। और यह है मेरी Instagram आईडी दीपक यादव education, आप लोग जाकर मुझे यहाँ पर फॉलो कर सकते हो और अपनी क्वेरीज मुझसे पूछ सकते हो। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे ये तस्नीम न्यूज़ एजेंसी का आर्टिकल है। ये बेसिकली ईरान की खुद की प्राइवेट न्यूज़ एजेंसी है। उन्होंने खुद बताया है iranian ship attacked in Red Sea, यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे। उसी तरीके से इस अटैक के बारे में ढेर सारी पिक्चर्स भी आ रही हैं जो कि आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हो। और जो वॉशिंगटन पोस्ट है यानी अमेरिका का डेली न्यूज़पेपर है, उसने भी इसको कवर किया है और आप देख पा रहे होंगे इसको इंटरनेशनली बहुत ही ज़्यादा कवरेज मिल चुका है। और इंटरनेशनली के अलावा अगर हम बात करें तो इंडिया के अंदर भी the Hindu, Indian Express, Times of India, इन सभी न्यूज़पेपर के अंदर इस आर्टिकल को कवर कर लिया गया है। तो ऑब्वियस सी बात है ये हमारे लिए हो चुका है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। नाउ अब इसको कवर करने के लिए सबसे पहले हम लोगों को मैप को देखना पड़ेगा अच्छी तरीके से। तो जिन जिन कंट्रीज़ को मैं बताऊंगा उनको आप यहाँ पर अच्छे से देख लेना, क्योंकि इनका रोल होने वाला है आगे पूरे इस वीडियो में। यहाँ पे आप देख पाओगे ये है ईरान और इधर सऊदी अरेबिया, सऊदी अरेबिया के नीचे है यमन और आपको यहाँ पर इसके बराबर में देखने को मिलेगा एरिट्रिया। बेसिकली आपको इन तीन कंट्रीज़ के ऊपर फोकस करना है। अब यहाँ पर आप यमन के नीचे देखोगे तो यहाँ पर है गल्फ ऑफ एडन। ओके, अभी मैं आपको इतना जो एरिया है उस एरिया को थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे यमन के नीचे है गल्फ ऑफ एडन। उसके बाद जैसे ही यहाँ पर आप आगे बढ़ोगे तो यहाँ पर red sea देखने को मिलेगा, लेकिन red sea में जब आप एंटर करोगे तो यहाँ पर एक स्ट्रेट है बाब एल मंडेब, और ये स्ट्रेट यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे इस स्ट्रेट से थोड़ी सी ही आगे यहाँ पे ये ship था और इस ship पर अटैक हुआ है। I hope आप लोगों को ये लोकेशन पूरी क्लियर हुई है। चलो मैं आपको थोड़ा सा और अच्छे से क्लियर करूंगा। अब आप देख सकते हो बेसिकली आपको नाम याद रखना है, इस ship का नाम है सेवेज। क्या नाम है? सेवेज। तो यहाँ पर बेसिकली ये ship लोकेटेड है। यहाँ पे आप देख पाओगे यमन के पास में है। ये मैंने आपको दिखा दिया गल्फ ऑफ एडन। यहाँ पर red sea है। red sea के अंदर जैसे ही हम लोग एंट्री करते हैं तो यहाँ पर पड़ता है बाब एल मंडेब, ये स्ट्रेट है एक basically. Okay, now I hope आप लोगों को क्लियर हुआ है। चलो आगे बढ़ते हैं। नाउ अब न्यूज़ देखते हैं। ये है एक IRANIan cargo ship. ये बात ईरान खुद बोलता है कि ये बेसिकली एक कार्गो ship है जिसको हैंडल किया जाता है आईआरजीसी के द्वारा। आईआरजीसी की फुल फॉर्म है इस्लामिक रिवॉल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स। अब ये क्या होते हैं बेसिकली मैं अभी आपको आगे बताऊंगा। तो इसी ship के ऊपर बेसिकली अटैक हुआ है। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे ये विकीपीडिया से डायरेक्ट मैंने स्क्रीनशॉट ले लिया है। तो इस्लामिक रिवॉल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स ये ईरान के आर्म्ड फोर्स की एक छोटी सी ब्रांच है। इनका हेडक्वार्टर है तेहरान के अंदर जो कि ईरान की कैपिटल है। ओके, नाउ ईरान ने अपनी तरफ से क्या बोला है?
जो ईरान के फॉरेन मिनिस्ट्री स्पोक्समैन है, जिनका नाम है सईद खातिब ज़ादन, इनके द्वारा बोला गया जो सेवेज है यानी कि जिस ship पर अटैक हुआ है ये एक नॉन मिलिट्री वेसल है, इसको रजिस्टर करा जा चुका है आईएमओ में यानी इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन में। बेसिकली यहाँ पे क्या बोला गया, ध्यान से सुनना, नॉन मिलिट्री वेसल है यानी ये एक तरीके से सामान को इधर उधर से सामान के लिए यूज़ करा जाता है, सामान के मूवमेंट के लिए लॉजिस्टिक्स स्टेशन की तरह हम लोग इसको इस्तेमाल करते हैं। और दूसरी तरफ एंटी पायरेसी सर्विस भी ये हमको प्रोवाइड करवाता है, यानी कि जिस पायरेसी क्या होती है बेसिकली जो समुद्र डकैती होती है, तो उससे बचने के लिए भी यहाँ पर ये हम लोग को सर्विसेज देता है। तो इस तरीके से यहाँ पर ईरान के द्वारा ये स्टेटमेंट दी गई है। और फॉर्चुनेटली हुआ क्या है, यहाँ पर किसी की डेथ नहीं हुई है, नो फैटेलिटीज़, यहाँ पर कोई खतरा नहीं हुआ है। बेसिकली जो खतरा पहुँचा है वो सिर्फ और सिर्फ ship को खतरा पहुँचा है। ओके, एक तरीके से ship को नुकसान भी हुआ है। और ईरान की तरफ से अगर हम बात करें तो ईरान ने अभी तक किसी को ब्लेम तो नहीं किया है, लेकिन अभी जो हाल ही में लगातार जो 4-5 मिनट पहले के आर्टिकल्स आ रहे हैं उनमें यहाँ पर एक तरीके से इसराइल की तरफ उंगली उठाई जा रही है। वो क्यों उठाई जा रही है मैं भी आप लोगों को आगे बताऊंगा। तो अभी तक तो खैर यहाँ पर इसराइल, ईरान है सॉरी, उसने यहाँ पर ब्लेम नहीं किया है किसी को इस अटैक के लिए। क्यों? क्योंकि यहाँ पर अभी ये लोग और सर्च करने वाले हैं और आने वाले दिनों में हम लोग को और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन इस चीज़ के बारे में मिलने वाली है। अब ये जो सेविज है, ये जो ship है जिसका आप लोग पिक्चर नीचे देख पा रहे होंगे, इसको ओन्ड करा जाता है Islamic Republic of Iran shipping lines के द्वारा, इसको ध्यान रखना। और ये जो ship है इसको red sea में लाया गया था, यानी red sea के अंदर ये एंटर हुआ था साल 2016 के अंदर, और अभी आपको देखने को मिला ट्यूसडे में अटैक हुआ है। तो ये अब तक जो है ये red sea के अंदर ही था, ये इधर ही आसपास जो है घूमता रहता है और आसपास ही रहता है वहीं पर। तो आपको ध्यान रखना है, ये डेटा हम लोगों को दिया है shipping tracking sorry ship tracking data ने। ओके, और यहाँ पे बताया गया साल 2016 से जिस जगह पर है ये वहीं पर आसपास ही हम लोगों को ये ship देखने को मिल रहा था। नाउ अब यहाँ पर आप देख पाओगे काफ़ी टाइम से ये ship की प्रेजेंस यहाँ पर है, तो इसको देखते हुए ऑब्वियस ही बात है बहुत सारी कंट्रीज़ जो है क्रिटिसाइज़ तो करेंगी। तो यही हुआ, सऊदी अरेबिया ने इस चीज़ को क्रिटिसाइज़ कर दिया। सऊदी अरेबिया ने बोला जो ये इतने टाइम से ईरान का ship यहाँ पर घूम रहा है, ये बेसिकली इसके पीछे का पर्पज़ ये है कि ईरान एक तरीके से आर्म्स प्रोवाइड करवा रहा है, वेपन प्रोवाइड करवा रहा है येमेन की हाउदी रेबल्स को। ठीक है, अब येमेन को वेपन क्यों प्रोवाइड करवाएगा? क्योंकि येमेन के अंदर सालों से चल रही है एक लंबी वॉर। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख पाओगे, ये यहाँ पर और अच्छे से क्लियर करेंगे, ये मिडिल ईस्ट का मैप हो गया, यहाँ पर यह है सऊदी अरेबिया। सऊदी अरेबिया ने ये चीज़ बोली है, यहाँ पर येमेन है। येमेन के अंदर काफ़ी टाइम से एक वॉर चल रही है, जो कि एक साइड येमेन गवर्नमेंट हो गई और दूसरी साइड हो गए हाउदीज। ठीक है, अब हाउदी हो गए, हाउदी को कौन सपोर्ट करता है? वो सपोर्ट करता है ईरान। ओके, तो बेसिकली बोला जा रहा है ईरान जो है इस ship की मदद से इनको वेपन्स प्रोवाइड करवाता है। नाउ आपको मालूम होगा, इस थोड़े से इशू के बारे में बता दूं, जो येमेन की वॉर है इसमें क्या हुआ था कि देखो सऊदी, अभी ये न्यूज़ के अंदर भी था, क्योंकि यूएसए ने जो है इससे हट गया था पीछे, क्योंकि जो है यूएसए सऊदी अरेबिया को सपोर्ट करता था, सऊदी अरेबिया यहाँ पे यमन की गवर्नमेंट को सपोर्ट करता है, ठीक है। और यहाँ पर जो हाउदीज़ हैं यहाँ पर दूसरी तरफ जिनके आपस के बीच में डिस्प्यूट चल रहा है, हाउदीज़ को सपोर्ट करता है ईरान। ओके, नाउ अब क्या है कि ये अभी हाल ही में न्यूज़ में क्यों होता है, क्योंकि यूएसए ने बोला कि हम लोग सऊदी अरेबिया को सपोर्ट नहीं करेंगे, क्योंकि यूएसए क्या करता था, सऊदी अरेबिया को वेपन्स प्रोवाइड करवाता था, वेपन्स, और फिर सऊदी अरेबिया जो है वो यहाँ पर इधर वेपन्स प्रोवाइड करवाते थे। ऑब्वियस सी बात है, जब किसी कंट्री के अंदर वॉर चलती है तो बाकी कंट्रीज़ अपना फ़ायदा उठाती हैं किस तरीके से, अपने वेपन्स बेच के, ठीक है। तो उसी तरीके से यहाँ पर भी ये सारी चीज़ चल रही थी। नाउ यूएसए ने अभी हाल ही में आप देख पाओगे जो बाइडन जब से इलेक्ट हुए हैं, जो बाइडन ने कहा कि हम लोग अब सऊदी अरेबिया को ही सपोर्ट नहीं करेंगे और जो यमन के अंदर वो वॉर चल रही है उसको सपोर्ट नहीं करेंगे। ऑब्वियस सी बात है, अगर ये कंट्रीज़ पीछे हट जाती है तो ये वॉर भी खत्म हो जाएगी, ठीक है। इस वॉर के ऊपर अगली बार हम लोग चर्चा करेंगे, एक वीडियो बनाएंगे, उसमें डिटेल में बात करेंगे। ओके, फिलहाल यहाँ पे आपको एक छोटा सा मुद्दा समझना था। तो एक तरीके से यहाँ पे सऊदी अरेबिया के द्वारा क्रिटिसाइज़ करा गया कि जो ईरान का ship है वो यहाँ पर वेपन्स प्रोवाइड करवाता है। नाउ आगे बढ़ते हैं उसके बाद, लेकिन ईरान ने क्या बोला, ईरान ने पूरी तरह से इसको मना कर दिया। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, ठीक है, ईरान ने मना कर दिया कि ऐसा कुछ भी नहीं है। अब यहाँ पे आप देख पाओगे तेहरान टाइम्स का आर्टिकल है, यानी कि ईरान का खुद का यहाँ पर न्यूज़पेपर है, उसका आर्टिकल है। इसमें यह बताया गया इसराइल जो है एक बहुत बड़ी अड़चन बन चुका है इस ईरान न्यूक्लियर टॉक्स के अंदर, ठीक है। अब ये ईरान न्यूक्लियर टॉक क्या है, अब यहाँ पर इसराइल का क्या रोल है मैं अभी आपको आगे बताता हूँ। अब देखो हाल ही में ऐसे आर्टिकल्स आ रहे थे, इकोनॉमिक टाइम्स में भी आप लोगों ने देखा होगा, बहुत सारे न्यूज़पेपर में इसको कवर कर कवर करा गया था कि जो यूएस और ईरान है ये लोग आपस में बातचीत करने वाले हैं इस न्यूक्लियर टॉक को लेकर। इनडायरेक्ट टॉक होगी कहाँ पर, वेना के अंदर। तो वो टॉक आप कह सकते हो चल रही है। अब ये जो आप कह सकते हो अटैक तब हुआ है, यानी कि यह अटैक ईरान की ship पर हम लोग को तब देखने को मिला है जब ईरान और वर्ल्ड पावर्स के बीच में बातचीत चल रही है वेना के अंदर। किस चीज़ को लेकर, ईरान न्यूक्लियर डील को लेकर। ओके, ईरान न्यूक्लियर डील क्या है, एक छोटा सा मैं आपको अपडेट दे देता हूँ ताकि आप लोगों को चीज़ें क्लियर हो जाएं। देखो साल 2015 में जब बराक ओबामा थे यूएस के प्रेसिडेंट, उन्होंने ईरान के साथ कर ली थी एक न्यूक्लियर डील, यानी ईरान से बोला कि आप लोग यूरेनियम का एनरिचमेंट नहीं करोगे और जो है जो ईरान के ऊपर इंटरनेशनल सैंक्शंस लगे हुए हैं वो हट जाएंगे। तो ये डील हो गई थी, ठीक है, फाइनल। फिर उसके बाद क्या हुआ, जो यूएस के प्रेसिडेंट थे बराक ओबामा, उनका टाइम खत्म हो गया था। फिर उसके बाद इलेक्शन हुए और जो है नए प्रेसिडेंट आ गए थे डोनाल्ड ट्रंप। अब डोनाल्ड ट्रंप ने क्या करा, यूएसए को इस डील से निकाल लिया था बाहर और वापस से ईरान के ऊपर ढेर सारे सैंक्शंस लगा दिए थे। अब फिर उसके बाद कहानी आगे बढ़ी, अब डोनाल्ड ट्रंप भी चले गए, आ गए जो बाइडन। अब जो बाइडन क्या चाहते हैं कि वापस से इस डील के अंदर यूएसए आ जाए, वापस से ये ईरान न्यूक्लियर डील वर्किंग में आ जाए। ओके, तो उसी चीज़ के ऊपर यहाँ पर बातचीत चल रही है कि हम लोग ईरान न्यूक्लियर डील को हम वापस से कैसे हम लोग सही कर सकते हैं, जो कि डोनाल्ड ट्रंप बिगाड़ कर चले गए थे। ओके, ये था सिचुएशन। तो उस डील के ऊपर बैठक चल रही थी, उसी बीच ये अटैक देखने को मिला है। अब आपको ध्यान रखना है इस डील के खिलाफ इसराइल बहुत पहले से ही है, यानी कि इसराइल नहीं चाहता है कि ये ईरान न्यूक्लियर डील हो और ईरान के ऊपर से सैंक्शंस हटें, ठीक है, इस तरीके की डील ये इसराइल नहीं चाहता है। तो एक तरीके से ढेर सारे जो आर्टिकल्स हैं ईरान के अंदर वो ये पब्लिश कर रहे हैं कि एक तरीके से इसराइल की यहाँ पे चाल हो सकती है, ये इसराइल के द्वारा किया हुआ अटैक हो सकता है। और हाल ही में ढेर सारे जो अटैक्स हुए हैं इसराइल की ship पर हुए हों चाहे वो ईरान की ship पर हुए हैं, हमेशा से ये होता हुआ है जब इसराइल की ship पर अटैक हुआ है तो इसराइल ने बोला है ईरान ने करा है, जब ईरान की ship पर अटैक हुआ है तो ईरान ने बोला कि इसराइल ने किया है। ऐसे तीन चार बार हो चुका, ठीक है। तो ये सिचुएशन जो है हमें लगातार दिख रही है। तो ये था कुछ इशू, आई होप आप लोगों को ये क्लियर हो गया होगा ओवरऑल। इसमें हमने दो तीन टॉपिक को कवर कर लिए, येमेन वॉर भी देख ली, ईरान न्यूक्लियर डील भी देख लिया और जो करंट इशू है उसको भी कवर कर लिया। ओके, तो गाइस इसी के, इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने इस वीडियो को एंड। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day.